मॉर्निंग। तो यार बहुत टाइम बाद मैंने ऐसा देखा है कि दिल्ली का finally state merit list launch हुई है। मैंने आपको कई बार बोला ही है कि दिल्ली वाले कभी स्टेट मेरिट लिस्ट हमें पता ही नहीं चलता था, लेकिन कल शाम को MCC ने ये नोटिस निकाला है जिसमें कि उन्होंने पहली बार Delhi state merit list launch कर दी है। देखिए, हम भी अपने क्लाइंट्स को एक रफ एस्टिमेट तो हमेशा देते ही थे और इसी को क्लिक करके मैंने ये खोला है कि Delhi is a very competitive state, हम सभी जानते हैं। और सबसे पहले तो उसका ये प्रूव हो गया कि ये देखिए, अगर आप इसको ध्यान से देखते हैं तो आपको क्या पता चलता है कि ऑल इंडिया रैंक 135 के अंदर अंदर दिल्ली के 10 बच्चे आ गए, ऑल इंडिया रैंक 200 के अंदर दिल्ली के 19 बच्चे आ गए, राइट। रफली चलते हैं, ऑल इंडिया रैंक 478 में दिल्ली के 48 बच्चे आ गए, 553 के अंदर दिल्ली के 60 बच्चे आ गए। और ये है प्रॉब्लम। दैट मीन्स अभी तक आप देखोगे तो 11%, मतलब 11% टॉपर Delhi Quota से बिलोंग करते हैं। लेकिन नीट कह लो या पॉपुलेशन कह लो, वो तो नहीं है ना। दिल्ली की पॉपुलेशन तो इंडिया की 1.5% है। आप नीट क्वालिफाई की बात भी कर लो तो 2% बच्चे होते हैं जो इस तरह से Delhi Quota के होते हैं, राइट, या 2.5% होते हैं, लेकिन टॉपर में 10% है। और यही फ़र्क है जो मैं बार बार लोगों को समझाता हूँ, जो लोग लंबी प्लानिंग करते हैं और शायद मेरे लास्ट की वीडियोस को देख के लोग करने भी लग गए हैं। मुझे फैमिली का फ़ोन आया था कि सर हम तो हिमाचल शिफ्ट हो गए हैं और कोशिश कर रहे हैं कि हमारे बच्चा हिमाचल डोमिसाइल हो जाए, मतलब बिल्कुल डॉक्टर बनाना चाहते हैं और वो बच्चा भी क्लास सिक्स्थ में है। तो सिमिलरली आप देखिए कि ये एक साथ जो हम बाप कहते हैं कि राजस्थान, दिल्ली और बिहार क्यों कॉम्पिटिटिव हैं, तो जब भी आप उनके स्टेट मेरिट लिस्ट देखते हैं तो आपको यही पैटर्न नज़र आता है। और देखिए चलता जा रहा है, छः सिक्स नाइन्टी सिक्स के अंदर दिल्ली के 80 बच्चे आ गए और यही सारे बच्चे हैं जो आपको एम्स, मौलाना आज़ाद में जाते नज़र आते हैं। और ये बिल्कुल जैसे कहते हैं बिल्कुल ही रियल टॉपर्स हैं इंडिया के, वो सब दिल्ली में रहना चाहते हैं। <clears throat> उसके बाद थोड़ा ये डाउन हो जाता है और अगर आप एक लॉन्ग टर्म में देखेंगे तो ये 10% के करीब चल रहे हैं। मतलब, मतलब टॉपर्स बहुत सारे दिल्ली के थे जो शायद बिल्कुल ब्राइटेस्ट ऑफ द किड्स हैं इंडिया के, वो सब दिल्ली से बिलोंग करते हैं, दिल्ली से उन्होंने वेरी फ्रैंकली डमी स्कूल ले रखा होता है। ये भी प्रॉब्लम है हिंदुस्तान में। उसके बाद अगर हम स्टडी स्टेट में भी देखें तो थोड़ा नीचे आ जाते हैं तो आपको नज़र आएगा कि भाई 4000 में 3371, विच इज़ रफली नब्बे परसेंट, सॉरी नाइन परसेंट। तो ये ट्रेंड मैंने लगातार देखा, तो हम ये कह सकते हैं, देखिए अगर ऑल इंडिया रैंक 5000 है तो उसमें दिल्ली के 442 रैंक आ गया, सो 9% हम मान के चल सकते हैं। अब इसका इंटरप्रिटेशन आप लोग कर सकते हैं। इसको देखिए, सीट मैट्रिक्स को देखिए डीयू कोटा की, आईपी की सीट मैट्रिक्स को देखिए। आपको ये भी देखना है कि किस कोटे का बच्चा है वेरी फ्रैंकली, और इसमें आपको ध्यान रखिएगा कि ये MCC ने लिस्ट निकाली है, राइट। तो इसमें बस एक ही पर्टिकुलर थिंग है जो मैं बता रहा हूँ लोगों को। दिल्ली में ना कुछ कुछ लोग ऐसे हैं जो दिल्ली ओबीसी हो जाते हैं और नेशनल ओबीसी नहीं होते। विच मीन जब उन्होंने MCC का फॉर्म भरा था तो वो जनरल हैं, लेकिन जब वो आईपी का इंटरनल कोटा का फॉर्म भर रहे हैं आईपी के थ्रू, आईपी यूनिवर्सिटी के काउंसलिंग के थ्रू, तो वो बन जाते हैं ओबीसी। उन लोगों के लिए कंफ्यूजन फिर थोड़ी सी बच बच गई है अभी भी। बट उसके अलावा आपको कैटेगरी पता चल रही है तो आप देख सकते हैं कि आप कैटेगरी में कहाँ खड़े हैं। आप इसको देखिए, आप आईपी का इंटरनल सीट मैट्रिक्स देखिए, आप डीयू का सीट मैट्रिक्स देखिए, और based on these three four things आप जज कर सकते हैं काफ़ी हद तक, मतलब 98% एक्यूरेसी से, कि आपको सीट मिलेगी कि नहीं मिलेगी दिल्ली में। ये जजमेंट जरूरी क्यों है? दो कारणों से। एक, जो MCC ने लेटेस्ट रूल भी निकाल दिया कि ऑल इंडिया कोटा की काउंसलिंग या शुरू से MCC की काउंसलिंग स्टेट से पहले चलेगी। और हम सभी जानते हैं कि दिल्ली में की ये दिक्कत है कि सात में से पांच कॉलेज की पूरी सीटों की काउंसलिंग MCC कर रहा है, तो वो पहले ख़त्म हो जाती है। और चूंकि वो पांच कॉलेज बाई चांस बेटर है, देखिए दिल्ली में एक और दिक्कत क्या है कि जो टॉप सात कॉलेज है ना वही बेस्ट भी हैं। तो दिल्ली में क्या समस्या है कि जो सात कॉलेज है रैंक से अगर हम देखते हैं, एम्स को मैं नहीं गिन रहा हूँ, जामिया हमदर्द को, तो by chance by default Maulana Azad, Lady Hardinge, UCMS, Vardhman Mahavir, Atal Bihari Vajpayee, followed by Ambedkar and NDMC. अब ये जो दो कॉलेज बचे अंबेडकर और एनडीएमसी, और उनकी जो स्टेट कोटा की सीट्स हैं वो एक सुपर सेट बन जाता है। जो दिल्ली के टॉपर बच्चे हैं इन सबको all India quota sorry MCC की काउंसलिंग के वजह से ये सब सीटें मिल गई हैं पहले पांच कॉलेजों में। लेकिन चूंकि आईपी का फॉर्म भर चुके हैं तो ये आईपी के राउंड वन में पार्टिसिपेट करते हैं। मैं आपको एडवांस से बता रहा हूँ, ये सभी बच्चे इतने बेवकूफ़ होते हैं और मैं इनसे अपील करता हूँ इस इस वीडियो के माध्यम से, <clears throat> ये वो बच्चे जो ये ऑल इंडिया 300 रैंक वाले हैं, ऑल इंडिया टॉपर बच्चे जो आपको नज़र आ रहे हैं, सारे जो दिल्ली के बच्चे जिनकी ऑल इंडिया रैंक 615 है, 687 है, <clears throat> 772 है, 83 स्टेट रैंक है, इनको ऑलरेडी मौलाना आज़ाद अलॉट हो चुका है, ये ले भी चुके हैं, फिर भी ये सब लोग आईपी का राउंड टू का फॉर्म भी भर देते हैं। राउंड वन तो भरा ही भरा था, <clears throat> राउंड टू भी भर देते हैं। और जब आईपी का राउंड टू का रिजल्ट भी आएगा <clears throat> तो हम देखते हैं कट ऑफ फिर से उतनी जा रही है। और तभी लास्ट ईयर इनको एक एक्सटेंडेड राउंड टू करना पड़ा था, क्योंकि सब बच्चों को पता नहीं क्या मजा आता है, इनको लगता है कि हमने बाईस सौ रुपये तो दे ही रखे हैं तो टाइम पास के लिए भर देते हैं। मतलब ये वो बच्चे हैं जी मौलाना आज़ाद की सीट ले चुके हैं, वर्धमान महावीर की सीट ले चुके हैं, अटल बिहारी वाजपेयी की सीट ले चुके हैं, फिर पता नहीं क्यों आईपी काउंसलिंग में जाके अंबेडकर का फॉर्म भर देते हैं, लेकिन खराब कर देते हैं माहौल। दूसरी प्रॉब्लम यही है कि यही जो अच्छे बच्चे हैं ऑल इंडिया रैंक चार हज़ार रेंज वाले, साढ़े तीन हज़ार रेंज वाले, पाँच हज़ार रेंज वाले, फिर कैटेगरी के हिसाब से दस हज़ार रेंज वाले, जिनको डिसाइड ये करना है कि क्या मैं ऑल इंडिया कोटा राउंड टू में दूसरी सीट ले लूँ किसी बिहार के कॉलेज की, छत्तीसगढ़ के कॉलेज की, गुजरात के कॉलेज की, कि मुझे आईपी की वो जो दो, जो वो जो दो कॉलेज की सीटें बची है, जो बहुत बड़ी कन्फ्यूजन है। तो दिल्ली के देखिए बाकी सब तो आपको पता चल ही जाएगा इस इंटरनल कोटा में। ये उस मामले में दिल्ली वाले को एडवांटेज मिल जाता है कि वो कहाँ खड़ा है, पाँच कॉलेजों में पता चल जाता है। यूपी वाले को नहीं पता चलता, वो सिर्फ ऑल इंडिया कोटा के लिए फाइट मार रहा है, राइट। तो उसको अपने यूपी स्टेट में क्या मिल रहा है, दिल्ली वालों को सात में से पाँच कॉलेज का तो क्लियर हो ही जाता है कि मुझे क्या मिल रहा है। पर सिर्फ वो जो बच्चे बचे जो आईपी के लिए फाइट मार रहे हैं, उनको ये सब एनालिसिस करना पड़ता है। तो शीट, ये शीट देखिए, अब इसमें कैटेगरी भी है, सीट मैट्रिक्स देखिए, कैटेगरी की सीटें देखिए दिल्ली में कितनी हैं, आप कितना दूर खड़े हैं, और फिर आप एक जजमेंट कर सकते हैं। तो बेस्ट ऑफ लक। और मैं फिर से बहुत डायरेक्टली कह रहा हूँ, हम भी ये जजमेंट करते हैं कि किस नंबर पे दिल्ली के सी कॉलेज मिलने की कितनी उम्मीद है, ऑल इंडिया कोटा में बेस्ट कॉलेजेस कौन से हैं। ये उन बच्चों के लिए जो ये टॉपर्स हैं और जिनको एक गवर्नमेंट कॉलेज मिल ही जाएगा। है ना, आपको मैं बार बार हाथ जोड़ के तो बुरा मत मानिएगा। देखिए उतना डिटेल एनालिसिस हम अपने क्लाइंट्स के लिए करते हैं जो हमारे प्रीमियम पेड कस्टमर्स होते हैं। तो अगर आप वैसे सोचें कि हम कमेंट डाल के यूट्यूब पे पूछ लें कि सर मेरी इतनी रैंक है, मुझे मिलेगा कि नहीं मिलेगा, मैं आपकी खुशी के लिए हाँ बोल दूँ या ना बोल दूँ, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन आप चाहते हैं कि आपके रैंक को देख के ऐसा डिटेल्ड एनालिसिस किया जाए तो उसके लिए समय लगता है, मेरा खुद का समय लगता है, और वो समय ही मेरी, मेरा प्रोडक्ट है, मेरी पूंजी है। तो उसके लिए आपको हमारी प्रीमियम काउंसलिंग सर्विसेज अगर आप लेना चाहें, ताकि हम आपको गाइड कर सकें कि ऑल इंडिया कोटा में जाएं या आईपी का वेट करें इंटरनल कोटा के लिए, या ऑल इंडिया कोटा में कौन से बेस्ट कॉलेजेस हैं जो आपको भरने चाहिए, सर्विस बॉन्ड, रूरल बॉन्ड, वो सबको देखते हुए, तो you can take our premium counselling services by calling our helpline number nine six four three three six two three two zero. धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।